हेलो दोस्तों नमस्कार, क्या हाल है? स्वागत है आपका Khabar HP में। तो आइए नजर डालते हैं हिमाचल की तमाम मुख्य बड़ी खबरों पर। अगर इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कॉन्ट्रैक्ट नियमितीकरण चुनाव में फंसी। तो हिमाचल के सरकारी विभागों में तैनात अनुबंध कर्मचारियों का नियमितीकरण चुनाव आचार संहिता में फंस गया है। इस बारे में एक प्रपोजल निर्वाचन आयोग को भेजा गया था। राज्य सरकार ने सिंगल मंजूरी के लिए केस भेजा था, लेकिन भारत निर्वाचन आयोग ने कहा है कि रेगुलाइजेशन चुनाव पूरा होने के बाद ही की जाए। भारत निर्वाचन आयोग से अंडर सेक्रेटरी अवधेश कुमार सिंह की ओर से चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर को यह पत्र भेजा गया है। बता दें कि इसके साथ ही यह भी कहा गया है कि दिहाड़ीदारों और पार्ट टाइम कर्मचारियों को लेकर भी सरकार कोई फैसला चुनाव आचार संहिता में नहीं ले पाएगी। बता दें कि इस बारे में 27 अप्रैल की डेट से एक चिट्ठी सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हो रही थी। यह डेट भारत निर्वाचन आयोग से ही गलत लगी थी। इसके बाद सही तारीख वाली चिट्ठी मिल गई है। वह मुख्य निर्वाचन अधिकारी अब संबंधित विभागों को अलग से सूचित कर रहे हैं। वह भारत निर्वाचन आयोग से हालांकि शराब ठेकों की अलॉटमेंट को लेकर अनुमति मिल गई है। वहीं बता दें कि आबकारी एवं कराधान विभाग ने इस प्रक्रिया को आगे शुरू कर दिया है। इससे पहले राज्य सरकार की ओर से टीजीटी बैच वाइज नियुक्तियों की मंजूरी भी मांगी गई है। इस मामले में भी अनुमति मिलने की संभावना नहीं है। मैं चुनाव आयोग यह संकेत दे चुका है कि कमीशन के जरिए होने वाली भर्तियों के मामले में विचार किया जा सकता था, लेकिन बैच वाइज वाले में नहीं। इसलिए टीजीटी की नियुक्तियां भी अब जून महीने में ही हो पाएगी, जबकि जेबीटी और शास्त्री को लेकर मामला अभी हाईकोर्ट में लटका है। ऊना में उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री बोले, कर्मचारी महिलाओं के मुद्दे पर चुनाव लड़ेगी कांग्रेस। जी हां, उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने ऊना में एक प्रेस वार्ता को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि कांग्रेस कर्मचारी और महिलाओं के मुद्दे पर चुनाव लड़ेगी। उन्होंने कहा कि जयराम ठाकुर बताएं कि महिलाओं को जारी किए जा रहे पंद्रह सौ रुपये रुकवाने पर क्यों तुले हुए हैं। मैं कर्मचारी की ओल्ड पेंशन स्कीम तक भाजपा अपने चुनावी दस्तावेज में शामिल नहीं कर पाई है और हिमाचल में कांग्रेस सरकार ने लाखों कर्मचारी को ओल्ड पेंशन स्कीम प्रदान की है। वहीं डिप्टी सीएम मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि इसे जल्द ही कानूनी रूप से दिया जाएगा, मैं ताकि कोई भी सरकार आगे इसे बंद न कर सके और जहां भी भाजपा की सरकारें बनी है वहां पर ओल्ड पेंशन स्कीम को बंद करवा दिया है। इस पर भी जयराम ठाकुर अपनी स्थिति स्पष्ट करें कि वह वर्तमान में भाजपा के नेता, अधिकारियों और कर्मचारियों को डराने और धमकाने पर तुले हुए हैं। मैं कि जून में भाजपा की सरकार बनने वाली है। हिमाचल में भाजपा ने चारों लोकसभा सीटों पर उतारे उम्मीदवार, जाने किन्हें मिला टिकट। जय बहुजन समाज पार्टी यानी कि भाजपा ने रविवार को Himachal Pradesh की सभी चार लोकसभा सीटों के लिए अपने उम्मीदवारों की घोषणा की है। राज्य भाजपा प्रमुख नारायण आजाद ने कहा कि उनकी पार्टी भाजपा और कांग्रेस दोनों के अनुसूचित जाति विरोधी रुख को उजागर करेगी और गरीबों और अनुसूचित जाति और जनजातियों को न्याय दिलाने के मुद्दे पर चुनाव लड़ेगी। वहीं बता दें कि राज्य भाजपा प्रमुख नारायण आजाद ने कहा कि शिमला से अनिल कुमार सीट से चुनाव लड़ेंगे। मैं हेमराज hamirpur सीट से पार्टी के उम्मीदवार होंगे, मैं जबकि प्रकाश चंद भारद्वाज और रेखा रानी क्रमशः मंडी और कांगड़ा सीटों से चुनाव लड़ेंगे। बता दें कि हाल ही में ऊना में पार्टी की एक बैठक हुई थी, में जहां उम्मीदवारों के नामों पर चर्चा की गई और मंजूरी के लिए पार्टी हाईकमान को भेजा गया था।
सोशल मीडिया में कंगना पर अभद्र टिप्पणी, भाजपा ने चुनाव आयोग से की शिकायत। जब भाजपा की मंडी से प्रत्याशी कंगना के खिलाफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर की आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर भाजपा के राष्ट्रीय मीडिया प्रभारी करण नंदा ने केंद्रीय चुनाव आयुक्त को लिखित शिकायत भेजी है। मैं शिकायत में आरोप लगाया है कि प्रदेश कांग्रेस और हमीरपुर युवा कांग्रेस क्लब ने आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन किया है। मैं शिकायत में आरोप लगाया है कि कंगना की एक तस्वीर का उपयोग नकारात्मक चरित्र के रूप में किया जा रहा है। वह मंडी संसदीय क्षेत्र से भाजपा उम्मीदवार को नीचा दिखाने के लिए सोशल मीडिया का दुरुपयोग किया जा रहा है। मैं कंगना रनौत के खिलाफ दोहरे अर्थ वाली भाषा का इस्तेमाल किया जा रहा है। मैं भाजपा ने केंद्रीय चुनाव आयोग से प्रदेश कांग्रेस और हमीरपुर युवा कांग्रेस क्लब के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की मांग की है। आज़ादी के बाद भी नहीं मिली सड़क सुविधा, अब लोकसभा चुनाव का बहिष्कार करेंगे ग्रामीण। ये लोकसभा चुनाव में Himachal Pradesh के जिला चंबा के भरमौर विधानसभा क्षेत्र की गान पंचायत की जनता अपने मत का प्रयोग नहीं करेगी। मैं क्योंकि आज़ादी के छिहत्तर सालों के बाद भी इस पंचायत के लोग सड़क की मुख्य धारा से नहीं जुड़ पाए हैं। मैं सड़क के अभाव में मरीज बीच रास्ते में दम तोड़ रहे हैं। मैं इससे नाराज होकर पंचायत प्रतिनिधियों से लेकर ग्रामीणों ने लोकसभा चुनाव का बहिष्कार करने का मन बना लिया है। प्रशासनिक मंजूरी के बिना गांधी चौक पर सड़क को किया बंद, बैरिकेड व रस्सियां लगाकर रोका यातायात। हमीरपुर जिला मुख्यालय के मुख्य बाजार में प्रशासनिक मंजूरी के बिना ही रविवार को गांधी चौक पर सड़क को बंद कर दिया गया। यहां पर दुकानों की मरम्मत का कार्य किया जा रहा है, मैं जिसके चलते सड़क पर यातायात को रोकने के लिए बैरिकेड और रस्सियां लगाई गई है। मैं प्रशासन को सूचना मिलने के बाद साढ़े चार बजे के करीब पुलिस टीम ने मौके पर पहुंचकर सड़क से बैरिकेड और रस्सियों को हटाया है। हालांकि सुबह से लेकर चार बजे तक यातायात पूरी तरह से बाधित रहा। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर बोले, आरएसएस को विक्रमादित्य सिंह के मार्गदर्शन की जरूरत नहीं। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने लोक निर्माण मंत्री विक्रमादित्य सिंह पर जुबानी हमला बोला है। मैं जयराम ठाकुर ने कहा कि आरएसएस को विक्रमादित्य सिंह के मार्गदर्शन की जरूरत नहीं है। हिमाचल में लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेगी आम आदमी पार्टी, कांग्रेस के पक्ष में आई केजरीवाल की पार्टी। जब आम आदमी पार्टी ने Himachal Pradesh में चुनाव से किनारा कर लिया है। वह आम आदमी पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष सुरजीत ठाकुर ने संपर्क करने पर बताया कि पार्टी ने निर्णय लिया है कि Himachal Pradesh में लोकसभा की चारों सीटों पर कांग्रेस प्रत्याशियों का समर्थन किया जाएगा। वह पिछले चार लोकसभा चुनावों का आकलन किया जाए तो मापका चुनाव लड़ती रही है। डोर्नियर से शिमला पहुंचेंगी राष्ट्रपति, हवाई अड्डे पर दिया जाएगा गार्ड ऑफ ऑनर। जी हां, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का शिमला चार मई से आठ मई तक प्रदेश का दौरा प्रस्तावित रहेगा। वह राष्ट्रपति चार मई को सुबह डोनियर जहाज से जुब्बड़हट्टी हवाई अड्डे पर उतरेंगी। वह हवाई अड्डे पर प्रदेश के राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल राष्ट्रपति मुर्मू की अगवानी करेंगे और वहीं पर राष्ट्रपति को पुलिस की ओर से गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाएगा। मंडी सीट पर मोदी बनाम विक्रमादित्य क्यों नहीं चाहते पूर्व सीएम के बेटे, जानिए अंदर की ये बातें। Himachal Pradesh की चार सीटों में सबसे हॉट सीट मंडी लोकसभा सीट बन गई है। यहां पर कांग्रेस से पूर्व सीएम वीरभद्र सिंह के बेटे विक्रमादित्य सिंह चुनाव मैदान में हैं, जबकि भाजपा ने बॉलीवुड क्वीन कंगना रनौत को मैदान में उतारा है। वह कंगना की सफाई के बाद भी बार बार गोमांस पर उनकी पोस्ट पर कांग्रेस प्रत्याशी उन्हें घेर रहे हैं।
धर्मशाला स्टेडियम में होगा पंजाब चेन्नई के बीच मुकाबला, ऑफलाइन टिकट के लिए करना होगा थोड़ा इंतजार। जो आईपीएल 2024 धर्मशाला स्टेडियम में पंजाब और चेन्नई के बीच मुकाबला होने जा रहा है। इन दोनों टीमें के तीन मई को धर्मशाला पहुंचने की उम्मीद है, जबकि रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के साथ पंजाब किंग्स से इलेवन नौ मई को भिड़ेगी। इसमें मैच से दो दिन पहले बेंगलोर की टीम के पहुंचने की उम्मीद है। बता दें कि ऑफलाइन टिकट मैचों के आयोजन से दो से तीन दिन पहले मिलने की उम्मीद है। धर्मशाला स्टेडियम में मिलेगी hybrid pitch technology. Himachal Pradesh cricket association cricket में अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी को अपनाने में हमेशा सबसे आगे रहा है। राज्य में क्रिकेट के प्रबंधन निकाय एचपीसीए ने हाल ही में अपनी अभ्यास सुविधाओं में H S I S grass hybrid pitch technology पेश करने के लिए एक रोमांचक पहल की है। बता दें कि यह कदम यह सुनिश्चित करेगा कि अभ्यास पिचें उच्चतम गुणवत्ता वाली हो, क्योंकि पारंपरिक पिचें कठोर प्रशिक्षण कार्यक्रम नहीं झेल सकती और जल्द ही खराब हो जाती है, जिससे खिलाड़ियों के लिए अभ्यास के बेशकीमती अवसर सीमित हो जाते हैं। वहीं बता दें कि S I S grass Netherland स्थित एस I S P G H समूह की कंपनियों का अंग है और धर्मशाला के खूबसूरत एच पी सी स्टेडियम में पहली बार हाइब्रिड पिच इंस्टॉलेशन में अपने क्रांतिकारी निवेश के साथ भारतीय क्रिकेट को नई ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए तैयार है। यह अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी अधिक टिकाऊ, सुसंगत और उच्च प्रदर्शन वाली खेल की पिच प्रदान कर इस खेल के अनुभव में अमूल्य परिवर्तन करेगी। डरावने वीडियो दिखाकर नाबालिग से दुष्कर्म। Himachal Pradesh के थाना अंब के एक गांव की सत्रह वर्षीय नाबालिग के साथ डरावने वीडियो को दिखाकर दुराचार करने का मामला सामने आया है। इतना ही नहीं, युवक ने नाबालिग की अश्लील फोटो सोशल मीडिया पर भी वायरल कर दी है। वहीं पुलिस ने मां की शिकायत पर आरोपी युवक के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। वहीं पुलिस को दी शिकायत में महिला ने बताया, मैं किराए की दुकान में सिलाई का काम करती हूँ। दुकान पर अक्सर मेरी सत्रह वर्षीय बेटी हाथ बटाती है। मैं दुकान के आसपास एक युवक भी काम करता था, मैं जिसके चलते मेरी बेटी से जान पहचान हो गई। वहीं महिला का आरोप है कि उसकी गैर मौजूदगी में युवक ने बेटी को डरावने वीडियो को दिखाकर शारीरिक संबंध बनाई। मैं पिछले तीन वर्षों से आरोपी युवक बंदूकों की तस्वीरें दिखाकर व चाकू आदि दिखाकर डरा धमकाकर व प्रताड़ित करके गलत काम किया। इतना ही नहीं, विभिन्न किस्तों में हजारों रुपये भी पुत्री से लिए हैं। योग गुरु बाबा रामदेव को सुप्रीम कोर्ट से एक और झटका। जो योग गुरु बाबा रामदेव को सुप्रीम कोर्ट से एक और झटका लगा है। वह सुप्रीम कोर्ट ने बाबा रामदेव को यह झटका उनके योग शिविरों को लेकर दिया है, क्योंकि उनके योग शिविर सर्विस टैक्स के दायरे में आ गए हैं। यानी बाबा रामदेव के योग शिविरों का आयोजन करने वाली संस्था पतंजलि योगपीठ ट्रस्ट को अब सर्विस टैक्स का भुगतान करना होगा। वह सुप्रीम कोर्ट ने इस सिलसिले में सर्विस टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल के फैसले को बरकरार रखा है। वहीं बता दें कि सर्विस टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल ने पतंजलि योगपीठ ट्रस्ट को आवासीय और गैर आवासीय दोनों योग शिविरों के आयोजन के लिए सर्विस टैक्स का भुगतान अनिवार्य बताया था। वहीं बता दें कि पतंजलि योगपीठ ट्रस्ट स्वामी रामदेव के योग शिविरों के लिए प्रवेश शुल्क लेती है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि प्रवेश शुल्क लेने के बाद शिविरों में योग एक सर्विस है, हमें ट्रिब्यूनल के आदेश में हस्तक्षेप करने का कोई कारण नहीं दिखता। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने यह कहते हुए पतंजलि योगपीठ ट्रस्ट की अपील को खारिज कर दिया है। स्कूलों में बंद हो हवन यज्ञ ज्ञान विज्ञान समिति ने उच्च शिक्षा विभाग को सौंपा ज्ञापन।
जो सरकारी स्कूलों में यज्ञ और हवन करवाने के मामले में हिमाचल ज्ञान विज्ञान समिति ने हिमाचल प्रदेश सरकार के सचिव शिक्षा तथा निदेशक उच्च शिक्षा को ज्ञापन सौंपा है। मैं ज्ञान विज्ञान समिति ने ऐसे आयोजनों को सरकारी स्कूलों में बंद करवाने की मांग की है। मैं हिमाचल प्रदेश ज्ञान विज्ञान समिति के राज्य अध्यक्ष डॉक्टर ओम प्रकाश और राज्य सचिव सत्य सत्यवान पुंडीर ने सरकारी स्कूलों में हवन और यज्ञ करवाने में शामिल अध्यापकों और कर्मचारियों पर नियमानुसार उचित कार्रवाई करने का आग्रह किया है। साउथ एशियाई कुराश चैंपियन में चमके हिमाचली सितारे आरती व चेतन ने जीता स्वर्ण पदक। जी हां, हिमाचल प्रदेश के सोलन जिला की आरती शर्मा और चेतन कपूर ने केरल के कोचिन में आयोजित दक्षिण एशियाई कुराश चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतकर देश का नाम बढ़ाया। इस चैंपियनशिप में पाकिस्तान की अनुपस्थिति के बावजूद दक्षिण एशियाई राष्ट्रों के खिलाड़ियों ने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया। मैं आरती शर्मा ने 48 किलोग्राम वर्ग में और चेतन कपूर ने 90 किलोग्राम वर्ग में अपने दमदार प्रदर्शन से अपनी काबिलियत का लोहा मनवाया है। वहीं इन दोनों खिलाड़ियों का सफल प्रदर्शन सोलन के वीरेंद्र सिंह दौलता के निर्देशन और हिमाचल के आशीष कुमार के कोचिंग से हुआ है। एचआरटीसी का ड्राइवर वोल्वो बस में आठ किलो भुक्की सहित गिरफ्तार। जय सरकाघाट थाना पुलिस की टीम ने एचआरटीसी की वोल्वो बस के ड्राइवर को आठ किलो दो सौ चौंतीस ग्राम भुक्की यानी कि पॉपी स्ट्रा के साथ गिरफ्तार किया है। ड्राइवर की पहचान 45 वर्षीय मनोज कुमार के रूप में हुई है, जो कि सरकाघाट क्षेत्र के ही अच्छा रोपड़ी गांव का रहने वाला है। वहीं मिली जानकारी के अनुसार बता दें कि यह ड्राइवर एचआरटीसी की सरकाघाट दिल्ली वोल्वो बस को चलाता था और काफ़ी समय से इसी रूट पर चल रहा था। वहीं पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि यह ड्राइवर दिल्ली से नशे की खेप यहां लाकर बेच रहा है। इसी आधार पर पुलिस काफ़ी दिनों से इसके पीछे लगी हुई थी। मैं आज सुबह पुलिस ने ऐसी ही एक गुप्त सूचना के आधार पर फतेहपुर में नाकाबंदी की हुई थी। मैं जैसे यह बस यहां पहुंची तो इसे चेकिंग के लिए रोका गया। मैं पुलिस ने तलाशी के दौरान बस के फर्स्ट एड बॉक्स से आठ किलो दो सौ चौंतीस ग्राम भूखी बरामद की। बीजेपी कर रही प्रत्याशी बदलने का विचार, सब बन गए हैं गले की फांस। डिप्टी सीएम मुकेश अग्निहोत्री ने रविवार को ऊना में पत्रकार वार्ता को संबोधित करते हुए बीजेपी पर एक के बाद एक कई शब्द वाण छोड़े। वहीं डिप्टी सीएम ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में फरवरी महीने के अंत में शुरू हुए राजनीतिक घटनाक्रम के बाद भारतीय जनता पार्टी ने विधानसभा उपचुनाव के लिए जल्दबाजी में कांग्रेस के पूर्व उपाध्यक्ष विधायकों को अपना प्रत्याशी तो बना लिया, लेकिन अब यह फैसला उनके गले की फांस बन चुका है। वहीं डिप्टी सीएम ने कहा कि बीजेपी के सभी प्रत्याशी, चाहे वह लोकसभा चुनाव के लिए हो या फिर उपचुनाव विधानसभा के लिए हो, वह पूरी तरह से फ्लॉप साबित हो रहे हैं। यह प्रत्याशी कहीं पर भी भीड़ नहीं जुटा पा रहे हैं। वहीं दूसरी ओर बीजेपी का अपना ही कैडर इन प्रत्याशियों को लेकर पार्टी से खासा नाराज चल रहा है। मैं इसका नतीजा यह है कि अब भारतीय जनता पार्टी अपने प्रत्याशी को बदलने पर विचार कर रही है। बद्दी की दो फैक्ट्रियों में लगी भीषण आग, मची अफरा तफरी। जी औद्योगिक क्षेत्र बद्दी के बिलवावाली में रविवार सुबह दो फैक्ट्रियों में भीषण आग लगने का मामला सामने आया है। में आगजनी से लाखों का नुकसान हुआ है। वह घटना के वक्त फैक्ट्रियों में कर्मचारी नहीं पहुंचे थे, इसलिए कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। वह जानकारी के अनुसार बता दें कि बिलवावाली स्थित नौ पेकर गत्ता उद्योग में पहले आग लगी और भीषण आग ने उसके पास की फ्रेम फ्रेम फॉयल कंपनी को भी चपेट में ले लिया। वह रविवार सुबह करीब सात बजे सूचना मिलने पर बद्दी फायर ब्रिगेड की टीम घटनास्थल पर पहुंची। वह फायर ब्रिगेड टीम ने बड़ी मकसद से आग पर काबू पाया। वह फायर विभाग के मुताबिक दोनों कंपनी में करीब 50 लाख नुकसान हुआ है, जबकि करोड़ रुपए की संपत्ति को बचा लिया गया है। सीएम सुक्खू ने धर्मशाला में डाला डेरा, डॉक्टर राजेश शर्मा से की चुनावी चर्चा, देखें तस्वीरें। ये सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू आज कांगड़ा दौरे पर पहुंचे हुए हैं। इस वक्त सीएम धर्मशाला में पार्टी नेताओं व कार्यकर्ताओं से मिल रहे हैं। इससे पहले सीएम सुक्खू ने पहुंचते ही पार्टी के कोषाध्यक्ष डॉक्टर राजेश शर्मा से चुनावों को लेकर चर्चा की। वह डॉक्टर राजेश शर्मा कांगड़ा चंबा संसदीय सीट से पार्टी टिकट के सशक्त दावेदार हैं। कंगना राजनीति में क्या करेगी इसका उनको खुद पता नहीं। जे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व मंत्री कौल सिंह ठाकुर ने मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रनौत पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि कई सोशल मीडिया में कंगना रनौत के बारे में जो चीज़ वायरल हो रही है वह कोई मुद्दा नहीं है कि कंगना क्या खाती है, क्या पीती है, क्या पहनती है। वह मुद्दा तो यह है कि कंगना रनौत राजनीति में क्या करेगी इसका उनको खुद पता नहीं है। वह कौल सिंह ठाकुर ने कहा कि कंगना क्या करेगी वह जनता को कहीं भी यह नहीं बता रही और अभद्र भाषा का प्रयोग कर रही है। वह जिस प्रकार से कंगना रनौत ने अपने इंटरव्यू में कहा कि देश के पहले पीएम सुभाष चंद्र बोस थे और 2014 में आज़ादी मिली, उससे पहले आज़ादी भीख में मिली थी, ये बात यही साबित करती है कि उनमें जनरल नॉलेज की कमी है। मैं कौल सिंह ठाकुर ने कहा कि कंगना के परदादा कांग्रेस पार्टी के प्रजामंडल सिपाही रहे और कांग्रेस के समय में काल कोठरी में काले दिन देखें और आज कंगना रनौत उनकी भी तौहीन कर रही है। पालमपुर में छात्रा पर हमला करने वाले युवक की आज स्पेशल कोर्ट में पेशी, युवती की हालत फिलहाल स्थिर। जिले के पालमपुर में बीते शनिवार को सिरफिरे युवक के द्वारा युवती पर द्राट से हमला किया गया। वह घटना ने एक पल के लिए पूरे मानवता को झकझोर कर रख दिया है। वह दिन दहाड़े जिस तरह युवक ने छात्रा पर वार किया था, मौके पर ही उसकी मौत हो जाती। वही गनीमत रही कि युवती जिंदा है। उसका इलाज चंडीगढ़ के पीजीआई हॉस्पिटल में चल रहा है, वह जहां उसकी हालत स्थिर बताई जा रही है। बता दें कि रविवार को उसका ऑपरेशन करवाया गया है। वहीं आज वहीं आरोपी को भी पुलिस मेडिकल करवाकर स्पेशल कोर्ट में रविवार को पेश किया गया। गौरतलब है कि हमला करने वाले युवक को पुलिस ने हिरासत में लेकर देर रात उसका मेडिकल करवाया। वहीं घायल छात्रा को पहले पालमपुर अस्पताल से टंडा मेडिकल कॉलेज रेफर किया गया। वहीं बाद में उसकी हालत को देखते हुए डॉक्टरों ने छात्रा को चंडीगढ़ के पीजीआई हॉस्पिटल में रेफर कर दिया। वहीं मिली सूचना के अनुसार लड़की की हालत स्थिर है। पुलिस की गुप्त सूचना पर होटल में दबिश, हेरोइन की खेप सहित युवक युवती गिरफ्तार। जे कंडा घाट में पुलिस ने हेरोइन तस्करी के मामले में एक युवक युवती को गिरफ्तार किया है। मैं एसपी गौरव सिंह ने बताया कि पुलिस की स्पेशल टीम को सूचना मिली थी कि कंडा घाट के देहू चौकी स्थित एक होटल में एक युवक व युवती ठहरे हुए हैं। वह दोनों काफी समय से हेरोइन की अवैध अवैध खरीद फरोख्त के धंधे में संलिप्त हैं। इस समय भी इन दोनों के पास हेरोइन की खेप है, मैं जिसे यह क्षेत्र में छात्रों व युवाओं को सप्लाई करने की फिराक में है।
दो महिलाओं को दिन दहाड़े उठा ले गए बदमाश, अश्लील हरकतें कर दी जान से मारने की धमकी। ये सोलन जिला के उपमंडल नालागढ़ के तहत आते ढांग निचले में एक महिला ने उसे व उसकी जेठानी को एक दर्जन बदमाशों द्वारा गलत नीयत से जबरन उठाकर गाड़ियों में अपने घर ले जाने का आरोप लगाया है। मैं घर में ले जाकर बदमाशों ने उनके साथ अश्लील हरकतें भी की। मैं ढांग निचली की महिलाओं ने उन पुलिस में दर्ज रिपोर्ट में बताया कि शाम पाँच बजे वह जेठानी के साथ पशुओं को घास डालने के लिए जैसे ही घर से बाहर गली में निकली तो अचानक से गाड़ियां आई, जिसमें अमरजीत व करमजीत पुत्र राम आसरा सहित 10 से 12 बदमाश उन्हें उठाकर अपने घर ले गए और वहां पर उनके साथ जबरदस्ती करने लगे। वहीं महिला ने बताया कि अमरजीत, करमजीत और उसके साथियों ने उस जब उससे और जेठानी के साथ अश्लील हरकतें की। बाद में उनकी मां अमरजीत व करमजीत के घर पहुंची व शोर मचाया। इस पर अमरजीत, करमजीत सहित अन्य बदमाश वहां से भाग गए और जाते हुए अपनी गाड़ियों में बंदूकें दिखाकर कहा कि वे रात को उनके परिवार को बच्चों समेत मार देंगे, वह तुम्हारे घर को आग लगाकर शमशान घाट बना देंगे। वहीं महिला ने कहा कि अमरजीत, करमजीत व उनके साथियों से इनके पूरे परिवार को जान का खतरा है। वह डीएसपी फिरोज खान ने मामले की पुष्टि करते हुए बताया कि पुलिस ने मामला दर्ज कर छानबीन शुरू कर दी है। गुड गवर्नेंस की मिसाल बनी सुक्खू सरकार। जो तकनीकी शिक्षा मंत्री राजेश धर्मानी ने कहा कि वर्तमान राज्य सरकार मात्र सवा साल के कार्यकाल में गुड गवर्नेंस की मिसाल बनी है। उन्होंने कहा कि राजस्व लोक अदालतों के माध्यम से लंबित मामलों को निपटाने में राज्य सरकार को अभूतपूर्व सफलता मिली। वहीं आम लोगों को राहत प्रदान करते हुए फरवरी 2014 तक इस विशेष मुहिम के तहत इंतकाल के एक लाख पाँच हजार से अधिक तथा तकसीम के सात हजार मामलों का निपटारा किया गया है। यह आंकड़े अपने आप में राजस्व लोक अदालतों के आयोजन की सफलता साबित कर रही है। बागवानों को बर्बाद करने पर तुली है केंद्र सरकार। जय Himachal Pradesh युवा कांग्रेस के अध्यक्ष निगम भंडारी ने कहा है कि केंद्र सरकार निरंतर आयात शुल्क में कमी कर Himachal Pradesh के सेब बागवानों को बर्बाद करने पर तुली है। उन्होंने कहा कि आयात शुल्क घटने से विदेश सेब का आयात बढ़ रहा है, जिससे हिमाचली सेब का अस्तित्व खतरे में पड़ गया है। उन्होंने कहा कि Himachal Pradesh में सेब की आर्थिक पाँच हजार करोड़ रुपये से ज़्यादा की है और लाखों परिवार इस कारोबार से प्रत्यक्ष व परोक्ष रूप से जुड़े हैं। वह किसान लगातार आयात शुल्क को एक सौ फीसदी करने की मांग कर रहे हैं, लेकिन केंद्र सरकार इसे लगातार घटा रही है, जो दुर्भाग्यपूर्ण है। चीन में बढ़ने लगी बौद्ध धर्म की प्रति रुचि। जो तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा ने कहा कि चीन में आज के समय में बुद्ध को मानने वाले की संख्या निरंतर बढ़ रही है। एक समय में चीन में इनकी संख्या में कमी आई थी। इस मौके पर धर्मगुरु दलाई लामा ने कहा कि चीनियों में भी बौद्ध धर्म के प्रति रुचि बढ़ी है। यह शब्द दलाई लामा में शनिवार को मैक्लोडगंज स्थित मुख्य मंदिर में प्रवचन देते हुए कहे। अब चीन में भी बुद्ध को मानने वाले की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। मैं आज दुनिया के कई हिस्सों में तिब्बती आध्यात्मिक और सांस्कृतिक परंपराओं को तर्कसंगत और व्यवहारिक लाभ के रूप में माना जाता है।
तकनीकी खराबी के तीन दिन बाद गगल से दिल्ली रवाना हुआ विमान। जब गगल हवाई अड्डे पर 18 अप्रैल सुबह 9 बजे दिल्ली से आए स्पाइस जेट का विमान तीसरे दिन तकनीकी खराबी ठीक होने के बाद शनिवार को दिल्ली के लिए रवाना हो गया। वह भारतीय विमानन पत्तन प्राधिकरण सिविल हवाई अड्डा गगल का कार्यकारी निदेशक संजय भारद्वाज ने बताया कि इस विमान में तकनीकी खराबी आ जाने की वजह से इस गगल हवाई अड्डे पर खड़ा कर दिया गया था। इस विमान का कोई पार्ट खराब हो गया है। इस पार्ट को स्पाइस जेट विमान कंपनी का इंजीनियर लेकर आया है और इस विमान को ठीक कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि यह विमान ठीक होने के बाद गगल हवाई अड्डे से यात्रियों को लेकर दिल्ली चला गया। मैं ज्ञात रहे कि गगल हवाई अड्डे पिछले तीन दिनों से गगल हवाई अड्डे पर खड़ा है। मैं स्पाइस जेट का यह विमान 18 अप्रैल को दिल्ली से गगल हवाई अड्डे पर यात्रियों को लेकर आया था, लेकिन विमान में तकनीकी खराबी के कारण वापस नहीं जा सका था, मैं जिसके कारण इस विमान को गगल हवाई अड्डे पर खड़ा कर दिया गया था। सचिन पायलट की टिप्पणी पर अनुराग ठाकुर का पलटवार, बोले सबने देखा राजस्थान से कांग्रेस का सफाया। hamirpur संसदीय क्षेत्र के बिलासपुर जिले को रवाना होने से पहले केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कांग्रेस नेता सचिन पायलट के भाजपा के साउथ से साफ और नॉर्थ से हाफ के बयान पर चुटकी लेते हुए अनुराग ठाकुर ने कहा कि राजस्थान की जनता ने चुनावों में ही कांग्रेस को साफ कर दिया था। उन्होंने कहा कि कांग्रेस जब सत्ता में आती है तो लोगों के साथ क्या वादे को भूल जाती है। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी को जब नॉर्थ ने जानकारी दी दिया था तब वो दक्षिण भारत में जाकर देश विरोधी ताकतों के समर्थन से जीत कर आए हैं। उन्होंने कांग्रेस पर देश को बांटने की सोच रखने वाले अलगाववादियों को पार्टी में शामिल करने के आरोप भी लगाए हैं। एचपीयू में नई शिक्षा नीति के अनुसार होंगे बीसीए, बीबीए, बीटेक और बीएचएम के कोर्स। Himachal Pradesh विश्वविद्यालय और इससे संबंधित कॉलेजों के साथ एचपीयू परिसर में चल रहे स्नातक डिग्री कोर्स का पाठ्यक्रम भी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुरूप तैयार किया जा रहा है। बता दें कि बीए, बीएच, बीएससी और बीकॉम डिग्री कोर्स के साथ ही बीटेक, बीबीए, बीसीए और बीएचएम जैसे डिग्री कोर्स में भी नीति की शर्तों का लागू कर इसी के अनुरूप नए सत्र से पढ़ाई शुरू होगी। मैं संबंधित कॉलेजों में चल रहे बी बी वॉक कोर्स इस दायरे से फिलहाल बाहर हैं। इसके अलावा विधि कोर्स में नीति को लागू करने को लेकर यूजीसी से आदेश नहीं आए हैं, इसलिए इस प्रोफेशनल कोर्स को नीति के दायरे से बाहर रखा गया है। दोस्तों, खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। साथ ही अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you, all the best. जय हिंद, जय हिमाचल।